या में आै wa special कि आज अभु काफी दिनों बाद आप सबसे बात करने आया है आप मेरे को रोज फोन आते हैं हर जगे से फोन आते पूरे रागस्तान से फोन आते यह पूछने के लिए कि स्तितिक क्या है और आलक्ष् lived that कि ये पास आज के तारिक में जो मुद्दे हैं उनको हम कैसे आगे बढ़ा हैं तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि कुछ दिन पहले आखवार में और टीवी में आया था कि हमारे 42 केस खतम हो गए तो जब मैं संबद अधिकारियों से मिला तो इन केसों की से बात हो रही है कि इसके अलावा जो आजेस्ट की भातिया होई है जो पांच नियुक्तिया हुई है उसमें जो बैट्यॉम आहिं पीमारी लेकिन अब हुआ लेकिन व भी हूत नहीं है वे दाए उसके अंदर में भी बैट्लोग हमें इम्प्लीमेंट कराना है हमें हो ca ५ nobody about this our YouTube ये वर विट वी पेंडिंग है। सरकार से उसमें बाद चल रही है इक रोच्फल परणाली है। इसका मतलब यह है कि पाँपर कंड दाली के तहते हैं कि सब्सक्राइब और पेराजिस्थान does लेकिन जब वो तैसीलों में चले जाते हैं तो अगर पद 20 से कम होते कहीं पर 18 कहीं पर 20 तो हमें आरक्षण नहीं मिल पाता तो एक तरह से हमें आरक्षण मिल भी गया और नहीं भी मिला जरुरत है कि जो आरक्षण है अगर पूरे राजिस्थान के लेवल पे दिया गया है तो उसका implementation भी पूरे राजिस्थान के लेवल पे हो जिससे कि हमारे पद हमसे छीने न जाएं और दूसरों से भरे न जाएं एक D&T certificate अपना pending है यह बात हमने रखी है D&T certificate अगर हमको मिलने लग जाएगा हमारी 5 आर्थियों को MBC की को तो जो seed की schemes है वो हमें मिलने लग जा साड़े तीन सो कुछ ऐसे लोग है अपने जो सरकार में भी काम कर रहे हैं लेकिन उनके promotions अभी नहीं हो इसके लिए भी चर्चा चल रही है बात चल रही है कार चल रहा है अभी तक सरकार की तरह से कोई clarity आई नहीं है देव नारायन बोड के उपर हर जगे से मुझे फोन आ सर्टिफिकेट होने की वएसे SBC, MBC हटने की वज़े से वो scholarships execute नहीं हो पा रही है इसके अलावा ये भी complaints आई है हमारे पास के जो teachers है जो girls hostels है वापे wardens नहीं है teachers पूरे नहीं है और कोई क्या है भी रहा था आज सुबही के जो admissions होने थे वो अभी तर कुए नहीं है तो इ नवी अनसुची था नवी अनसुची के लिए चिठी जह हमें आरक्षर पाच प्रतिशक विला था तभी चले गए थी केंदर को लेकिन उसमें अभी तक कोई पहल हुई नहीं मैं और हम सब के सब मिल करके अब आप सब के बीच में आएंगे अपन सब बैठके चर्चा करें कि आगे करना क्या है एक गउं जाएंगे हर एक बिकवित से मिलेंगे पटैलों से मिलेंगे इसको करेंगे नवी करके इसको करेंगे नवी अनुसुची तो अपने को चाहिए साथ क्योंकि अगर अगर अपना आरक्षण नहीं डला तो कुछ भी हो सकता है बहुत जद हम आपके साथ कुलेंगे आपने सुना अचा एक बात और मैं बताओं कि कर्णल साब का जो फोन था वो नंबर जो है अगर आपको ध्यान नहीं हो तो 96102 073 63 यह नंबर कर्णल साब का मेरे पास है आप उस पर फोन करेंगे अपन बात करेंगे और इस चीज को आग